हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? This is O.P. Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours Mathematicia by O.P. Gupta. तो जैसा कि आपने स्क्रीन पे देख ही लिया होगा बच्चों, आज हम प्लेजर टेस्ट सीरीज डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के लिए। ये टेस्ट सीरीज हमारी CBSE 21 sample paper book में से ली गई है। इसके डिटेल्ड सॉल्यूशन हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए जरा विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बच्चों, आज हम सैंपल पेपर PTS 16 का सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। ये पीटीएस हमारे CBSE 21 sample paper book में से लिया गया है। इस बुक को परचेज करने के लिए आप लोग इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो या फिर पिंड कमेंट चेक कर लेना, वहां पर आपको फ्लिपकार्ट का डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं जरा। और सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लो ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है बच्चों, इस वीडियो को लाइक करने के बाद अपने सभी क्लासमेट्स को भी शेयर कर देना। तो ये रहा बच्चों पीटीएस नंबर 16। इसका क्वेश्चन पेपर आपको CBSE 21 sample paper book में ही मिलेगा। वहां पर हमने इसके सिर्फ आंसर दे रखे थे बुक में। आपको ध्यान होगा बच्चों, CBSE 21 sample paper book में पीटीएस 1 से लेकर पीटीएस 15 तक के डिटेल्ड सॉल्यूशन दिए हुए हैं और बचे हुए 5 SAMPLE PAPERS के यानी PTS 16 से लेकर पीटीएस 20 तक के हमने सिर्फ आंसर दे रखे हैं। तो आज की क्लास में हम लोग PTS 16 के डिटेल्ड सॉल्यूशन आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग मच टाइम मैं आपको यहाँ पर दिखाना शुरू करता हूँ PTS 16 के डिटेल्ड सॉल्यूशन। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सेक्शन ए में जो हमारे पास एमसीक्यूज है ना बच्चों, तो उन सभी के हमने यहाँ पर ऑप्शंस भी दे रखे हैं और डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी आप लोगों के लिए हैं। तो फटाफट आप चेक कर लो और यहाँ से या तो आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर वीडियो को पॉज करके अपनी नोटबुक में नोट कर लो। कर लिया होगा आप लोगों ने इतना। अब आगे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 7 के आगे हम देखते हैं। क्वेश्चन 7 से लेकर क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 9 का भी थोड़ा सा पोर्शन आपको दिख रहा होगा। इनके करेक्ट ऑप्शन तो आपको दिख ही रहे होंगे। और ये रहा क्वेश्चन 9 का कंप्लीट सॉल्यूशन। फिर इसके बाद क्वेश्चन 10 आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन 10 का सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। फिर क्वेश्चन 11 भी आपको दिख रहा होगा, इसका करेक्ट ऑप्शन, और ये रहा इसका करेक्ट सॉल्यूशन। ठीक है बच्चों, फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर 12 आपको दिख ही रहा होगा कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ। फिर क्वेश्चन नंबर 13, 14 और क्वेश्चन 15 भी आपको दिख रहा होगा। इनके ऑप्शंस आप चेक कर लो फटाफट। और फिर क्वेश्चन 15 का कंप्लीट सॉल्यूशन। अब चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 16 और 17 के करेक्ट ऑप्शंस और सॉल्यूशंस भी आपको दिख रहे होंगे। क्वेश्चन 18 का फिलहाल आपको करेक्ट ऑप्शन और कुछ स्टेप्स दिख रहे होंगे। क्या ये कंप्लीट है? यस, ये कंप्लीट सॉल्यूशन था क्वेश्चन 18 का। अच्छा, फिर क्वेश्चन 19 एंड क्वेश्चन नंबर 20 जो कि असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस हैं, इनके भी आपको करेक्ट ऑप्शन और करेक्ट सॉल्यूशन दिख ही रहे होंगे बच्चों, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं जरा सेक्शन बी की हम शुरुआत करते हैं, जहां से हमें टू मार्कर क्वेश्चंस मिलेंगे। यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर 21 दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर 22 भी आपको दिख रहा होगा, 23 का भी सॉल्यूशन यहाँ पर आपको कंप्लीटली विजिबल है बच्चों। आगे चलें, अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 का भी सॉल्यूशन आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर एक अल्टरनेटिव भी है, ठीक है ना। तो इसके अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन देखो यहाँ से स्टार्ट हो रखा है, मैट्रिक्स एक्स हमने कुछ एज्यूम किया हुआ है और फिर इसका सॉल्यूशन देखो यहाँ पर कंप्लीट हुआ है। अब जरा क्वेश्चन नंबर 25 को देखते हैं। क्वेश्चन 25 का भी सॉल्यूशन कंप्लीटली आपके पास है और इसमें भी एक अल्टरनेटिव है। दोनों ही क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आपके सामने आ गए होंगे बच्चों। अब जरा सेक्शन सी यानी यहाँ से आपके थ्री मार्कर क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है यानी क्वेश्चन नंबर 26 का सॉल्यूशन फटाफट आप चेक कर लो। अच्छा, फिर यहाँ से नेक्स्ट पेज पे भी इसका कुछ पोर्शन आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। अब इसमें भी एक अल्टरनेटिव है, तो इसके अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन मैं देखता हूँ पूरा आपको डिस्प्ले होगा या नहीं। वेल, यहाँ पर रिफ्लेक्सिविटी और सिमेट्री तो आपको कम्प्लीटली दिख रही होगी, ट्रांजिटिविटी का कुछ पोर्शन अभी मिसिंग है, मैं अभी आपके लिए डिस्प्ले करता हूँ। इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप या फिर नोट कर लो वीडियो को पॉज करके। और यहाँ पर आप देखिए ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया, इसका ट्रांजिटिविटी वाला पोर्शन भी आपको कंप्लीट दिख गया होगा, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन नंबर 27 को देखते हैं। तो क्वेश्चन 27 का कंप्लीट सॉल्यूशन हमें विजिबल है यहाँ पर बच्चों, और क्वेश्चन 28 का कुछ पोर्शन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। अब चलते हैं जरा नेक्स्ट पेज पे, क्वेश्चन नंबर 28 का जो रिमेनिंग पोर्शन है उसको भी देख लेते हैं, ठीक है बच्चों। और यहाँ पर भी एक अल्टरनेटिव है इस क्वेश्चन में भी, तो इसके अल्टरनेटिव का भी सॉल्यूशन हम चेक करते हैं। तो ये रहा, ये कंप्लीटली आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा क्वेश्चन नंबर 28 के अल्टरनेटिव का भी सॉल्यूशन। अब यहाँ से क्वेश्चन 29 को देख लेते हैं जरा।
क्वेश्चन 29 का भी सॉल्यूशन कंप्लीटली आपके सामने है। क्वेश्चन 30 का कुछ पोर्शन अभी आपको दिख रहा होगा, कुछ पोर्शन आपको नेक्स्ट पेज पे मैं डिस्प्ले कर देता हूँ। अच्छा, फिर क्वेश्चन 31 को भी चेक कर लेते हैं और इसमें एक अल्टरनेटिव भी है। चलो अल्टरनेटिव को भी चेक करते हैं और यहाँ पर आपको इसका अल्टरनेटिव भी कंप्लीटली दिख रहा होगा। अब इसके बाद सेक्शन डी की बारी है, यानी 5 मार्कर क्वेश्चंस। तो देखते हैं जरा क्वेश्चन नंबर 32 में ये आपको कुछ पोर्शन दिख रहा होगा इसके सॉल्यूशन का विथ डायग्राम, और रिमेनिंग पोर्शन हम नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं। यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर 32 का कंप्लीट सॉल्यूशन दिख गया होगा अब, ठीक है। फिर क्वेश्चन 33 को भी देख लेते हैं, ठीक है ना, ओके। अब जरा क्वेश्चन 34 को देखते हैं जो कि एलपीपी में से है और यहाँ पर दो क्वेश्चन हैं, मतलब अल्टरनेटिव भी है। सबसे पहले ऊपर वाला क्वेश्चन देख लो, ग्राफ के साथ आपको दिख रहा होगा। ग्राफ को तो हमें ग्राफ पेपर पे ही बनाना होता है, जो कि आपके एनुअल एग्जाम में आपको जरूर मिलेगा। यहाँ पर अल्टरनेटिव वाले क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन आपको दिख गया होगा बच्चों, और ग्राफ तो ये रहा। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है। अब क्वेश्चन नंबर 35 को देख लेते हैं जो कि मैक्सिमा मिनिमा में से है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, इस क्वेश्चन का कुछ पोर्शन यहाँ पर आपको दिख ही रहा होगा और रिमेनिंग पोर्शन देखो यहाँ पर आ गया, ठीक है ना। यहाँ पर एक अल्टरनेटिव भी है इसके लिए, तो अल्टरनेटिव का भी सॉल्यूशन हम चेक कर लेते हैं। ये लो जी, अल्टरनेटिव का भी सॉल्यूशन आपके सामने आ गया। अब यहाँ से सेक्शन ई की बारी, यानी केस स्टडी टाइप के क्वेश्चन, जिनमें तीन क्वेश्चन हमें मिलेंगे, क्वेश्चन 36, क्वेश्चन 37 और क्वेश्चन 38। तो यहाँ पर क्वेश्चन 36 में आपको दिख रहा होगा फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन, उसके बाद सेकंड पार्ट का भी सॉल्यूशन आपको दिख रहा होगा, और ये रहा थर्ड पार्ट का सॉल्यूशन। अब क्योंकि थर्ड पार्ट में एक अल्टरनेटिव भी होता है, ठीक है बच्चों, इसी तरीके से क्वेश्चन 37 में हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या है बच्चों, फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन, सेकंड पार्ट का सॉल्यूशन कंप्लीटली विजिबल है आप लोगों के लिए। और जरा थर्ड पार्ट में देखते हैं, थर्ड पार्ट की एक लाइन तो यहाँ पर है और बाकी पोर्शन आपको नेक्स्ट पेज पे दिख रहा होगा, और ये कंप्लीट हो गया थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में जैसा कि मैंने मेंशन किया एक अल्टरनेटिव भी होता है, तो अल्टरनेटिव वाले पोर्शन का यहाँ पर सॉल्यूशन डिस्प्ले हो गया। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 38, जिसमें सिर्फ दो पार्ट्स होंगे, तो फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन और सेकंड पार्ट का सॉल्यूशन। इस तरीके से PTS 6 का कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आप लोगों के लिए डिस्प्ले कर दिया है। I hope आप लोगों ने इसके नोट्स बना लिए होंगे या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और बाद में आप इसके नोट्स प्रिपेयर कर लेंगे। अगर किसी क्वेश्चन में सॉल्यूशन को समझने में आपको दिक्कत है तो मुझे कमेंट करके बताना, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए मैं वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर दूंगा।
अब हम लोग मिलेंगे अगले पीटीएस में नेक्स्ट पीटीएस के सॉल्यूशन के डिस्कशन के साथ। वैसे बच्चों, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि मैंने इस पीटीएस के सॉल्यूशन को कम्प्लीटली सॉल्व करके डिस्कस क्यों नहीं किया, तो इसके लिए आप लोग ये वाला वीडियो एक बार चेक कर लेना, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वैसे मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आने वाले टाइम में PTS 21, PTS 22 ये वाले टेस्ट भी आप लोगों के लिए मैं डिस्कस करूँगा, जो कि हमारी CBSE 21 sample paper book में नहीं है। बस इसी तरीके से आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखना। With that being said, don't forget to hit the like button of this video, share this video with all of your classmates and also subscribe to this channel and turn all the notification on, ताकि हर वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए बच्चों, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। Till then, be good, take care, keep watching. Thank you.